साथ श्याकाल दोस्तों, वेलकम टो डोर स्टैप एजुकिशन पॉइंट, उमेद करदां तुसी सारे वदिया होने हैं अज दी क्लास विच आप पंजाबी पैड़ा गोजी दे, कुछ प्रसना नो डिस्क स्क्रें जा रहे हैं एक क्लास तो अड़े, PSTAT and CTAT exam ली काफे important है शो शुरू करदे हैं अज दी अपनी क्लास नो जेकर तुसी एस चैनल ते इस वीडियो नो पहली वार विख रहे हो ते चैनल नो सब्सक्राब जरूड कर लियो और इस वीडियो नो लाइक वी कर दियो अज दी क्लास विच आपा जिनने वी प्रशनानों डिस्कस करांगे हो सकता है कि तो अड़े exam दे विच वी एस तरह दे प्रशन वी खन नो मिलन जेकर तुसी एना प्रशनानों बड़े हित्यान नाड समझदे होए एना नो सॉल्व कर दियो तो अड़े प्यस टाट याफल सी टाट एक्जाम दे विच पंजाबी सेक्शन विच तुसी वधिया परफॉर्म ही करोगे तो शुरू कर दिया जी अज दी वीडियो नो पहला जड़ा प्रशन है जी जे विच तो अड़े तो पुछा जा रहा है माबूली अदारत बहुपाशाबादी की है बहुपाशाबादी अपा गल कर दिया कि जदो अपा मदर टांगरों इंक्लूड कर दिने है मा बूली अधारत बहु पाशा बाद की है जी पहली आप्शन वेच लेखा होया सिर्फ मा बूली दी सिखलाई या फिर आप्शन नमबर बी मा बूली राही सिखलाई या फिर आप्शन नमबर सी पहला मा बोली सिखके होडी होडी होर पाशामा सिखनिया या फिर option बड़ी बहुत सारियां पाशामा अते विदेशी पाशामा नू मा बोली वजों सिखना सही जो आप दी जेगर आपा गाल करिये मा बोली दी मदर टंग दी अती गाल कीती जा रही है पंजाबी पेड़ागोजी वेच या फिर आपां अपने करू करीकुलम दे वेच नमी सिख्या एजुकेशन पॉलसी जड़ी है गी है जड़ी वेच आपां मदर टांग दी जदो भी आपा गल कर दी है किसे भी बच्चे नू सिख्या देन ते जड़ा दो जोर देता जानदा न ओ किड़ी लेंग वेच वेच देता जानदा है ओ देता जानदा है मदर टांग वेच ते मदर टांग वेच किसे भी पाशा नू बच्चे नू आपा जदो दिन नहीं आ ते क्यों एदे पिछे एहे रीजन है कि बच्चे नू आवदी मा बोली वेच जदो भी आपा कोई चीज समझाने आ ते उन्हों चीजां बहुत शेती समझ लग जान दियाने मतलब है कि जेकर किसे बच्चे नू आवदी मा बोली नहीं हो दी ते आपा उस बच्चे नू होर कुछ नहीं सिखा सकते तो इस कार के ही पहला मा बोली सिख के हड़ी होर पाशा हमां सिखनिया एही हैगा जी मा बोली अधारत बहुत पाशाबाद दा अर्थ सो option number एते केड़ा सही होगा जी option number C ने तुसी सही टिक कर सकती हो ते अपा चाल दिया जी अगले प्रशन ते अगला जड़ा प्रशन है school सिख्या निती विच पाशा डैस वजो जाने जन्दी है जोदो भी आपा education policy दी गल करती है स्कूल सिख्या निती दी गल करती है ते language नो आपा की करने है language नो आपा बहु पाशा सिख्या करने है सिख्या विच पाशा त्रेपाशी फॉर्मूला या फिर मा बोली अधारत बहु पाशा बाद सो दोस्तों एधा जड़ा सही जवाब होगा जी स्कूल सिख्या निती विच पाशा त्रेपाशी फॉर्मूला वज्जो जाने जानी जानी है ठीका जी सो तेन लैंग्वेज ये ते गल किती जानी है एक ता होगी जी मदर टांग दूजी जड़ी है जी लोकल लैंग्वेज हो सकती है तीसरी लैंग्वेज फॉर्ण लैंग्वेज ये फिर अखरा आते तु नियातों सब्दा वाकंशा अते फिर वका द्वारा सिख़दे हन या फिर option number B एक तार्ना की सिख़्यारती पाशा दे हिस्यां तो पाशा सिख़दे हन अथे तुनिया ते अक्रावरगिया शोड़िया एकाईयानु समझ दे हन या फिर option number 3 एक तार्ना की पाशा दे सिखलाई é चोटी तो शोटी एकाई वर्ण मला दे अखरा तो शुरू हुंती है या फिर option number 4 एक तारना कि सारियां पाशामा एकको तरीके नाल सिखियां जानती है हन सही जवाब दी जगर आपा गल करिये संपोर्ण पाशाई पहुंच है गिया जी एक तारना है कि सिख्यारती पाशा दे हिस्स्या तो पाशा सिख दे हन अथे तुनिया दे अकरावर्गीया शूटिया एकाईया नो समझ दे हन option number 3 जड़ा है का जी ए वी सही हो सागदा बड ज़दु आपा option number 2 नो वेक दे हन अख्छानी ठीक लिखी है एक तारना किसे ख्यारती पाशा दे हिस्स्या तो पाशा सिख दे है गया जी तो नहीं आते अक्रावर्गयां शूटियां कहीं तो समझे दे है गया सरक्नातमक पॉंच अप्शन नबर बी व्याकरन अनुवादा टांग या फिर अप्शन निबर त्री संचारी पॉंच या फिर ऑप्शन बड़ी संपूर श्रीर्यक पृतिक्रिया पाशा पुड़ाउन दे टाइम दी गल किती जा रही है पाशा पुड़ाउन दी केडी पॉ ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड देवेचे एक अलकिती जान दिया तो एदेवेच केड़ा जवाब सही होगा एजवाब होगा जी ऑप्शन नमबर भी व्याकरन अनुवाद दा टांग ग्रामर ट्रांसलेशन एक होजा मेथड है गा जी बच्या नूँ पाशा पड़ा उन दा जी देवेच मेंली ग्रामर टी जड़ी रटाफिकेशन है गया जी ओ करवाई जान दिया एक काफे डेडिशनल मेथड है गया पुराने टीचर्स द्वारा एक मेथड यूज कीता जान दा सेगा जो शब्द दे अग्जा पिछे लग सागदे हैं इस विदे इनू की नहाद दता जावएगा तर्तीब क्रम, शब्द जाल, शब्द खेड, शब्द बनतर की गलग ही जा रही है थे कविता आशाय दे आपका है गी है कविता नाम दे एक टीचर है जी कविता नाम दे टीचर आप दे सिख्यार्थी करण होंदे ने जी लर्नर्स होंदे ने उन्हादे स्टूडेंट होंगे उन्हादे जड़ी स्टूडेंट है गी है उन्हानों वक्खों वक्रे जड़ी विश अगले प्रशन थे। अपने सख्यार्थयां अब्स सम्रत्वाइस संबरभाणchnya भी अगले प्रशन दुन्ठ लें गोगी है। चुब में ली कीता है कि उन्हें एक टीचर ने न एक पैराग्राव देता है, ते पैराग्राव विच ना बहुत सारियां खाली थामा उन्हें शड़ देती है, ते उन्हों कहले आपदे बच्चा नो के चलो पर वे नो, की कर रहे होती हो, की है काये है, पढ़न दी लब की एक paragraph विच काफी सारी खाली थामा शट्ट दितियां जान दियांने इना नो तुसी की खाली थामा कै सकते हो बिलकुल नहीं खाली थामा था मेली था उन्हों एक sentence विछ विखण मिल दियांने बट ज़्दो आपका गल करती हैं कि किसे भी paragraph विच बहुत सारी हैं खाली test कहने हैं कि कहने आजी close test आपा कहने हैं so option number four is the right answer इस दे नाड़ ही चल दे आपा अगले प्रशांते बोल दे समय ठीक उचारन नाड़ योग करम वेच ठीक शब्दा दी वर्तो है की हैगा जी तो अड़े तो सिद्धी definition पुछले गई या इदी कि उन्हों भी पा कमांगे की कि जदो भी आपा बोल दे समय ठीक उचारन कर रह ही या योग करम वेच जेमें की नाव पड़नाव हो गया जी ओदे वीच काफी सारे करियामा शब्दा दे वेचे किसे भी वाक वेचे किने सारी components सुन्दे आना किसे भी शब्दा दे सौ उन्हानु जो थो दूसी तरतीव इस लगाए हो क्रम वेच लगा रहे हों उन्हाँ ठीक तरीके नड उचारन कर रहे हो कि ये body language है बोलन दा यंतर विज्ञान है या फिर है पाशाई कार्ज है या फिर option number D option number 4 वर्तो विच पाशा आप में नहीं गाला कर दें बोलन दा यंतर विज्ञान option number B है गा ये तो अड़ा सही जवाब है कि बोल दे समय ठीक उचारन नाड योग करम विच ठीक शब्दा दी वर्तो है बोलन दा यंतर विज्ञान option number B is the right answer चल दें आजी अगले प्रेशन ते कहानी सुनों नो एक विज्ञान दे संद वज्जों कदों वर्तिया जानता है सो में लिए थे स्टोरी टैलिंग दी गलकिती जा रही है स्टोरी टैलिंग नो जोदो विज्ञान आपा टीचिंग कर रहे हैं कदों वर्त दीया तो आटे तो मैं प्रेशन पोच रहे है सुनन गती विदी वेच बच्चेया नो और जौन लई कि option number 2 तो बच्चेया दे सुनन कोशल दे विकास लई या फिर option number 3 पाशा दे ज्यान कोशला दे विकास लई या फिर option number 4 क्लास विच अनुशाशन बनाओं लई तो अनुशाशन बनाओं लई ता बिलकुल नहीं होगा जी ते कहाणी सुना रहे आपाँ बच्चेया नो की अनुशाशन बनाओं लई कहाणी सुना वागे जी आपा option number 1 सुनन गतिवे दिवेच बच्चेया नो रुजाओं लई एक कुछा तक ठीक हो साकदा बढ़ अपा अनुशाट दे याँ अपा अगले प्रेशन नो वेख दियाँ अगले option वेख दियाँ बच्चा दे सुनन कौशल दे विकास ले ये भी ठीक है जी उना दे listening जड़ी skill लेगे develop करन ले बढ़ जदो तुसी option number 3 नो वेख दियो पाशा आते ग्यान कौशला दे विकास ले ये दिवेश ते चारे skills आगी है LSRW listening, speaking, reading, writing पाशा दे ग्यान कौशला दे विकास ले ये गल बिल्कुल ठीक है गी है न ते बाकिये दे पहले दो option ने ये भी गल्थ होगे बट option number जड़ा C है गा ये मतलब wider perspective दी गल करता है सोजेदिकार की option number 3 तो अड़ा सही जवाब हो गया अगले प्रसंदे चाल दे या प्रसंग विच व्याकरण दा अर्थ है प्रसंग दे विच जदो व्याकरण आ रही है एदा की मतलब है ड्रेल ते अब आस रही व्याकरण सिखनी option number 2 पहला रूप नो सिखे कार्जवल जाना या फिर option number 3 प्राकरतिक पाशादियां उदारना तो सिखलाई लेनी जना विच इनादे रूप दाते आन रखके संदर्ब, संदर्ब अंदाजी context context विच पढ़ाई किती जादी है या फिर option number 4 संदर्ब गनाल रूप दी सिखलाई जिस विच सिख्यार्थी पढ़ा विच वार विकासवल वदा है ते एक मैं होर तो आनो इंटर्स्टिंग अलाज ना मन लो तो आनो पैडागोजी विच पंजाबी विच किसे वी प्रशन विच कोई प्रशन समझ नहीं आ रहे है ते maximum chances एहे हुंदी है कि जड़ा जवाब सार्या नाणो वड़ा हुंदा न काफी हद तक ज़्यादा chances हुंदी है कि ओ तो आड़ा जवाब बिल्कुल ही सही होगा यह मैं सिर्फ इस situation विच कह रहे है जदो तो आन्नों question विल्कुल भी समझ नहीं आ रहे है ठीक है जी तो एदे विच की पुछा जा रहा सगा प्रशन विच व्याकरन दा अर्थ की है गा जी तो एदा जड़ा सही जवाब है का जी option number 3 option number 3 एदा जवाब सही है का जी ते आपा पड़ भी लेने है की लिख्या की है प्रसंग विच जड़ी व्याकरन है की है एदा अर्थ है का कि प्राकर्तिक पाशा दिया natural जड़ी language है की है उदा ना तो सिख लाई लेनी जिना विच इना दे रूप दा ते आन राख के उदी context विच पड़ाई कीती जड़ी है तो एगल बिल्कुल ही ठीक लिखी होई है प्रसंग विच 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 व्याकरन दा एही अर्थ है का जी so option number C नो तुसी या फिर 3 नो तुसी टेक कर सकती हो ते आप से नाली चाल दियां अगले प्रसंग दसमा प्रशंग है जी हेट लिखा विच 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 होऊ केड़ा लिखन कोशल दा अद्यान नहीं है लिखन दे गल कीती जारी है writing skill दे गल कीती जारी है कि writing skill दा part है ही नहीं हो कि वो lecture हाँ तो नोट करना है जिवें टीचर अपने लेक्चर देंदी है ना कुछ भी बड़ा आ रहे हों दिया ते बच्चे नोट करना शुरू कर दिया ते कि उन्हों नोट करना ए लिखन गोशल दा अध्यान हैगा या कि नहीं हैगा या फिर ऑप्शन नमबर दो पढ़ते समय नोट क किस ना ने इना आपानों आ पुछा सगा आपानों आ पुछा सगा कि न विचा किड़ा लिखन गोशल दा अध्यान नहीं है तो या दी विच आपा कोई लिखन गोशल नहीं प्रूब कर रहे ब़लकि ऑक दो तेन ऑप्शन हा किदे न Lite गोशल दी वर्तुक चर रहे हैं पुस्तकां दे लेखक हमेशा असली लेखकां वल्लो लिखे पाठ कवितामा अते बितरांत अते अखबारां दे रसालें आदी विचो मौलक लिखतां शामिल कर लेंदे हन क्यों कि क्यों कर दे है गिया कि कई पुस्तकां दे जड़े लेखक ने जड़े असली लेखकां वल्ल और प्रमानिक ते प्रकर्तिक पाशामा हों दिया है या फिर option number B पार्ट पुस्तका दे लेकक उन्हानों पसंद कर दिया गया जी ताइड कर दिया या फिर अब या आशे देन मुने लई ओ वर्तो योग हों दिया या फिर option number D ओ पड़न लई टोकमे हों दिया है सही जवाब दीजेगर आपा गल करिये ओ प्रमानिक ते प्रकर्तिक पाशामा हों दिया है जिदे करके उन्हा पार्ट पुस्तका दे लेकका वलो उन्हानों एड किता जानता है सो option number की जवाब सही होगा जी option number E जवाब तो अड़ा बिल्कुल ही सही होगा ते इस दे नाड़ी आपा चल दिया जी अगले प्रशन थी ते इन आवे जब बाकी option आणों डिसकस करां तो कोई मतलब बढ़न दा है नेगा क्योंकि बाकी निया option आप बिल्कुल वैसे गलत लागरी है ने दूसरी option विच लिखा कि वो पसंद कर दियाता है अड करनगी अब आज दिन मूने लिए ओ वर्तो योग होगा या फिर ओ पड़तले टोकवे हों दिया गिया पड़तले होर भी काफी सारी है जहां ठोकविया हो सकती है ने बाटापा मेली की वेकना हों दा है क्यों परमानेक दे पड़ते पाशावा हों दिया ने जे दे नाड़ा बच्चे पाशा नो बहुत चंगी तरीके नल सिख सकती है पहली ओप्शन से की जड़ी एट लिखे है कारज केड़ा है अधिया अपक अपनी गति अंसार पाट पड़ता है अते समुहा वेच से ख्यारती नुकते नोट करके पाट दी पुन्र उसारी कर दे हैं तो मन लो कि मैं एज टीचर कोई पाट पड़ाया आव दी कती नल मैं पाट पड़ता दी बच्चे नो कहा कि ठीक है बच्चे हो तो उसी होना इननों दुबारा लिखके बखाओ जो कुछ मैं तो उन्हों दस्या सो मैं की करवा रहे हैं बच्चे नो मैं उची बोल के लिखवा रहे हैं की या फिर ऑप्शन दो व्याकरन डिक्टेशन दे रहे होना नो या फिर दुबारा लिखन दा कार्ज दे रहे हैं या फिर ऑप्शन नमबर फूर आपस विच बोल के लिखवा रहे हैं मैं होना नो ग्रामर दी वर्तू करनी के मिया वो कम हो रहा ते डिक्टेशन दा भी कम हो रहा क्योंकि मैं ता एक बार आप दी स्पीड नर्ड पाड़ पड़ता उस तो बाद बच्चा नू कहा कि तो सी पुर्ण उसारी करके लिखो ए नू पुर्ण उसारी करके लिखो उस ओप्शन नंबर B is the right answer ओप्शन नंबर 2 नूट करूँ देकते आपा चाल देया अगले परिशन ते पाशा दे पहले विकास नू आम तोड़ते कहा जानदा है की कहा जानदा है जी पहले विकास नू सिख्या, प्राप्ती, विकास या फिर बुध, संग्यान जदो भी आपा पाशा दे, पहले विकास नूट कर देयां इन्हों आपा कहने है जी प्राप्ती जे में पंजाबी है कि आप पंजाबी पाशा दे आपा प्राप्ती कीती है ना कि आपा सिख्या या जे में अंग्रेजी पाशा या उसे लर्न कर देयां, grammar दे, rules पढ़ देयां, उस्तु बाद तुसे सिख्दीयों वह हुन दिया जी सिख़्या, आपा आपा लर्न, लर्निंग कर देयां बट आपा पंजाबी नूँ आपा की कर देयां पहली जड़ी पाशा हों दिया, उन्हों आपा प्राप्ती कर दिया, अक्वायर कर दिया, so option number B is the right answer, option number 2 सही है अजी, second last question नो वेक लेने है, पहली जमात दे, एक अध्यापक कोड, जी है बच्चे सिख्यार्ती हन, जिना दी मा बोली, वक्खो वक्री है, वो अपने सिख्यार्तियानों जमात वेच, वारी वारी सारियां पाशामा वेच, नमस्कार बलॉंडली कहनदा है, सिख्यार्ती रोजानना, वक्ख वक्ख पाशामा दे कोजश शब्दां दे, जानू होन दी कोशिश करते हैं, अधे आपक इना विच्चों केडा टंग अपनाऊंता है, एक साधन वज़ो बहुँ पाशाबाद, पॉलिगर्टिसम या फिर ऑप्शन नमबर थ्री, एक तरीके वज़ो भी पहने था, या फिर ऑप्शन नमबर फूर, एक पाशाबाद, जदो आपका गल करते हैं कि एक क्लास वेच एक टीचर की कर रहा है, आप दे लेर्नर्स तो होना, मतलब ओदी कलास वेच बहुत सारे बच्ची है गया, तो उना नो की कह रहा है, उना नो कह रहा है, के तुसे सारे आवदी आवदी पाशा वेच नमस्कार करना सिखो, याद करो, बोलके वखाओ, तो कि टीचे न कहते है ओना, उना दी लैंग्वेज नो ना, की कर रह एक साधन वजों बहुत पाशाबादी वर्तों एथे किती जा रही है एक साधन वजों बहुत पाशाबादी वर्तों एजे किती जा रही है एक साधन वजों बहुत पाशाबादी वर्तों एजे किती जा रही है दो, शब्दा अते शोटे वाका दी वर्तो रहीं, या फिर उप्शन नम्बर थ्री, वन्ड माला दी अक्रान उप्ड ओंड रहीं, उप्शन नम्बर फूर, बोलन अते सुनन दी प्रक्रिया रहीं, सारे ही उप्शनानों जदो तुसी वेख दी हो, पाशा दी आपा गल कर द या, उप्शन नम्बर थ्री दी, कि वन्ड माला दी अक्रानों प्रण रहीं, सो ए जड़ी उप्शन है गिया, ए बिल्कुल ही डिफरेंट है गिया, सो आपा बच्यानों पाशा सखोनी या जानों करोना या, सो ए प्रमानिक नहीं हैगा, सो उप्शन नम्बर जड़ा थ्र पर वाचिंग, गद्ब्लेस यवाल